पाठ एक, भाषा और व्याकरण। निशा कक्षा छह की छात्रा है। उसने अंतर विद्यालयी कहानी लेखन प्रतियोगिता में भाग लिया। अनेक विद्यालयों से बच्चे आए हुए थे। प्रतियोगिता का निर्णय कुछ दिनों बाद स्कूल में पत्र द्वारा भिजवाया जाना था। निर्णय आने पर पता चला कि निशा को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। इस उदाहरण में प्रतियोगिता का निर्णय पत्रों द्वारा लिखित रूप में दिया गया। व निशा ने किताबों से पढ़कर कहानी लेखन के बारे में सीखा। कविता प्रतियोगिता में प्रतियोगियों ने बोलकर अपनी अपनी कविता सुनाई और निर्णायकों ने कविता सुनकर निर्णय लिया। भाषा, जिस साधन के द्वारा लिखकर, पढ़कर, बोलकर और सुनकर विचारों का आदान प्रदान किया जाता है, वह भाषा कहलाता है। भाषा के रूप, भाषा के निम्नलिखित रूप हैं। मौखिक भाषा भाषा के जिस रूप से एक व्यक्ति बोलकर या पढ़कर बात को समझता व किसी दूसरे को समझाता है, उसे मौखिक भाषा कहा जाता है। उदाहरण, कक्षा में शिक्षिका बोलकर पढ़ाती है और विद्यार्थी सुनकर समझते हैं। लिखित भाषा भाषा का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति लिखकर व दूसरा व्यक्ति पढ़कर बात को समझाता व समझता है, लिखित भाषा कहलाता है। उदाहरण, मोहन ने गृह कार्य लिखकर अध्यापिका को दिया व अध्यापिका ने पढ़कर अंक दिए। सांकेतिक भाषा, जब विचारों और भावों को संकेत द्वारा प्रकट किया जाता है तो उसे सांकेतिक भाषा कहते हैं। इसे व्याकरण में स्थान नहीं दिया गया। भाषा के रूप, भाषा के निम्नलिखित रूप हैं। मौखिक भाषा भाषा के जिस रूप से एक व्यक्ति बोलकर या पढ़कर बात को समझता व किसी दूसरे को समझाता है, उसे मौखिक भाषा कहा जाता है। उदाहरण, कक्षा में शिक्षिका बोलकर पढ़ाती है और विद्यार्थी सुनकर समझते हैं। लिखित भाषा भाषा का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति लिखकर व दूसरा व्यक्ति पढ़कर बात को समझाता व समझता है, लिखित भाषा कहलाता है। उदाहरण, मोहन ने गृह कार्य लिखकर अध्यापिका को दिया व अध्यापिका ने पढ़कर अंक दिए। सांकेतिक भाषा, जब विचारों और भावों को संकेत द्वारा प्रकट किया जाता है तो उसे सांकेतिक भाषा कहते हैं। इसे व्याकरण में स्थान नहीं दिया गया।
मातृभाषा, जो भाषा बच्चे अपने परिवार से सीखते हैं मातृभाषा कहलाती है। जैसे सिख घर में जन्मे बच्चे की मातृभाषा पंजाबी होती है। मातृभाषा जन्म के बाद पहली भाषा जो बच्चा सीखता है मातृभाषा कहलाती है। राष्ट्रभाषा, जिस भाषा का प्रयोग पूरे देश में होता है राष्ट्रभाषा कहलाती है। भारत में हिंदी को राष्ट्रभाषा की स्वीकृति मिली हुई है। बोली, भाषा का अल्प विकसित रूप जो किसी सीमित जगह में प्रयुक्त किया जाता है बोली कहलाता है। किसी भी राज्य में अनेक बोलियां बोली जा सकती हैं। साहित्य की रचना बोली में नहीं की जाती। लिपि, मनुष्य ने सबसे पहले बोलने के लिए ध्वनियों का प्रयोग किया। धीरे धीरे इन ध्वनियों को चिन्ह दिए गए जिन्हें लिपि कहते हैं। लिपि, भाषा की उच्चारित ध्वनियों को लिखित रूप में व्यक्त करने को लिपि कहते हैं। हिंदी की लिपि देवनागरी है। व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्धता से बोलना व लिखना सिखाता है। भाषा को शुद्ध रूप में लिखने, बोलने व पढ़ने के लिए व्याकरण की जरूरत होती है। जिस प्रकार वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनते हैं, उसी प्रकार शब्दों के सार्थक समूह से वाक्य और वाक्यों के सार्थक समूह से भाषा का निर्माण होता है। व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्धता से बोलना व लिखना सिखाता है। विभिन्न भाषाओं की लिपि हिंदी व संस्कृत, देवनागरी, पंजाबी, गुरमुखी, अंग्रेजी, रोमन, बंगाली, बांग्ला, उर्दू, फारसी, तेलुगु तेलुगु। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी को मान्यता मिली थी और अब भारत में 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। विभिन्न भाषाओं की लिपि हिंदी व संस्कृत, देवनागरी, पंजाबी, गुरमुखी, अंग्रेजी, रोमन, बंगाली, बांग्ला, उर्दू, फारसी, तेलुगु तेलुगु। अब आपने जाना, जिस साधन द्वारा मनुष्य लिखकर, पढ़कर, बोलकर व सुनकर अपने भावों, विचारों का आदान प्रदान करता है, उसे भाषा कहते हैं। भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक व लिखित। भाषा के मौखिक रूप में बोलकर या सुनकर भावों, विचारों का आदान प्रदान किया जाता है।
भाषा के लिखित रूप में लिखकर और पढ़कर भावों का आदान प्रदान किया जाता है। माँ तथा परिवार के अन्य सदस्यों द्वारा बोली जाने वाली जिस भाषा से बच्चे का सबसे पहले परिचय होता है, उसे उसकी मातृभाषा कहते हैं। जो भाषा किसी देश के अधिकतम लोगों द्वारा बोली व समझी जाती है, वही राष्ट्रभाषा कहलाती है। किसी भी भाषा की मौखिक ध्वनियों के लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्धता से बोलना व लिखना सिखाता है। आओ अभ्यास करें। निम्नलिखित में भाषा का कौन सा रूप प्रयोग होता है? सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों को भरिए। सही विकल्प पर सही लगाइए। भाषाओं के सामने उनकी लिपि का नाम लिखिए। निम्नलिखित भाषाएँ किन प्रदेशों में बोली जाती हैं? मिलान कीजिए। भारतीय भाषा तथा विदेशी भाषा छांटकर अलग-अलग स्थान पर लिखिए। पाठ दो, वर्ण विचार। सार्थक ध्वनियों के समूह को शब्द कहते हैं। वह शब्दों के सार्थक समूह से वाक्य बनते हैं। इन्हीं ध्वनियों को वर्ण या अक्षर कहा जाता है। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है। उदाहरण, किताब, क जमा ई जमा त जमा आ जमा ब जमा अ। मुख से निकलने वाली वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े करना असंभव है, वर्ण कहलाती है। वर्णमाला, वर्णों की माला को वर्णमाला कहते हैं। हर भाषा की एक वर्णमाला होती है। हिंदी की वर्णमाला इस प्रकार है। स्वर, स्वर संख्या में ग्यारह होते हैं। स्वर अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। अनुनासिक अंग, अनुस्वार अंग, आगत ध्वनियाँ औ। स्वर की मात्रा आ, आ की मात्रा, ई, ई की मात्रा, ई, ई की मात्रा, उ, उ की मात्रा, ऊ, ऊ की मात्रा, री, री की मात्रा, ए, ए की मात्रा, ऐ, ऐ की मात्रा, ओ, ओ की मात्रा, औ, औ की मात्रा।
व्यंजन। व्यंजन संख्या में तैंतीस होते हैं। स्वर रहित व्यंजन। क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ञ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। संयुक्त व्यंजन। अक्ष, त्र, ज्ञ, श्र। पाठ दो, वर्ण विचार। सार्थक ध्वनियों के समूह को शब्द कहते हैं। वह शब्दों के सार्थक समूह से वाक्य बनते हैं। इन्हीं ध्वनियों को वर्ण या अक्षर कहा जाता है। उदाहरण, किताब, क जमा ई जमा त जमा आ जमा ब जमा अ। मुख से निकलने वाली वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े करना असंभव है, वर्ण कहलाती है। वर्णों के भेद। उच्चारण के आधार पर वर्णों को दो भेदों में बांटा जा सकता है, स्वर और व्यंजन। स्वर, जिन वर्णों के उच्चारण में किसी दूसरे वर्ण या ध्वनि की आवश्यकता नहीं होती है, उसे स्वर कहते हैं। इन वर्णों का उच्चारण करते हुए हवा बिना रुकावट के बाहर निकलती है। स्वर ग्यारह हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। स्वर के तीन भेद हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुप्त स्वर। ह्रस्व स्वर, इन स्वरों के उच्चारण में केवल एक मात्रा का समय लगता है। उदाहरण, अ, इ, उ, ऋ। दीर्घ स्वर, इनके उच्चारण में ह्रस्व से दुगना समय लगता है, जैसे आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। प्लुप्त स्वर, जब स्वर के उच्चारण में तीन मात्राओं का वक्त लगे तो उसे प्लुप्त स्वर कहते हैं। इसका चिन्ह है जैसे ओम, सुनो आदि।
स्वर, ह्रस्व स्वर, अ, इ, उ, ऋ। दीर्घ स्वर, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। प्लुप्त स्वर, ओम। सुनो। स्वरों की मात्राएं। जब हम स्वरों को व्यंजन के साथ प्रयुक्त करते हैं तो उनका रूप बदल जाता है। उनके मूल रूप के लिए चिन्ह प्रयुक्त होते हैं, जिन्हें मात्रा कहा जाता है। अ के अतिरिक्त प्रत्येक स्वर की मात्रा होती है। अनुस्वार। अनुस्वार के उच्चारण में हवा केवल नाक से ही निकलती है। अनुस्वार का चिन्ह बिंदु है। इसे वर्ण के ऊपर लगाया जाता है, जैसे मंगल, बंदर, अंगार, कंधा आदि। अनुनासिक। जिन वर्णों के उच्चारण में हवा नाक और मुंह से निकलती है, उन्हें अनुनासिक कहा जाता है। इसका चिन्ह चंद्र बिंदु है, जिसे वर्णों के ऊपर लगा देते हैं, जैसे कांच, ऊंट, सॉस, बांस, चांद आदि। विसर्ग। विसर्ग को ह के समान उच्चारित किया जाता है। यह स्वर नहीं कहलाता और इसे लिखने के लिए अ के साथ जोड़कर आहा के रूप में लिखा जाता है, जैसे स्वतः, प्रातः, नमः, प्रातः काल आदि। व्यंजन। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वरों की सहायता ली जाती है, वे व्यंजन कहलाते हैं। इन्हें उच्चारण करते समय हवा बिना रुकावट के मुंह से बाहर नहीं निकल सकती। हिंदी में कुल तैंतीस व्यंजन हैं। संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन का निर्माण एक से ज्यादा व्यंजनों के जोड़ से होता है। ये चार तरह के होते हैं। क्ष, क जमा श जमा अ, क्ष, रक्षक, रक्षा, भिक्षा आदि। त्र, त जमा र जमा अ, त्र, त्रिकोण, त्रिशूल, छात्र आदि। वर्णों के भेद। उच्चारण के आधार पर वर्णों को दो भेदों में बांटा जा सकता है, स्वर और व्यंजन। स्वर, जिन वर्णों के उच्चारण में किसी दूसरे वर्ण या ध्वनि की आवश्यकता नहीं होती है, उसे स्वर कहते हैं। इन वर्णों का उच्चारण करते हुए हवा बिना रुकावट के बाहर निकलती है। स्वर ग्यारह हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। स्वर के तीन भेद हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुप्त स्वर। ज्ञ, ज जमा य जमा अ, ज्ञ, ज्ञानी, ज्ञान, विज्ञान आदि। श्र, श जमा र जमा अ, श्र, श्रीमान, श्रीमती, श्री गणेश आदि। द्वित्विक व्यंजन। अगर किसी स्वर रहित व्यंजन को उसी के समरूप स्वर युक्त व्यंजन से जोड़ें तो द्वित्विक व्यंजन का निर्माण होता है। जैसे क जमा क, कक, पक्का, च जमा च, चच, बच्चा, ल जमा ल, लल, बल्ला, त जमा त, तत्, सत्ता। संयुक्ताक्षर। स्वर रहित व्यंजन का मेल अगर किसी दूसरे स्वर सहित व्यंजन से होता, वह संयुक्ताक्षर कहलाता है। जैसे स जमा व, स्व, स्वर्ग, स जमा थ, स्थ, स्थापित, क जमा त, कत, मुक्त। वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद का मतलब है अलग करना। जैसे गरज, ग जमा अ जमा र जमा अ जमा ज जमा अ। भारत, भ जमा आ जमा र जमा अ जमा त जमा अ। मंदिर, म जमा अन जमा द जमा ई जमा र जमा अ। गर्व, ग जमा अ जमा र जमा व जमा अ। भारतीय, भ जमा आ जमा र जमा अ जमा त जमा ई जमा य जमा अ। बुरा, ब जमा उ जमा र जमा आ। कपूत, क जमा अ जमा प जमा उ जमा त जमा अ। मेला, म जमा ए जमा ल जमा आ। मैला, म जमा ए जमा ल जमा आ। सोना, स जमा ओ जमा न जमा आ।
सौरभ, स जमा औ जमा र जमा अ जमा भ जमा अ। प्रकृति, प जमा र जमा अ जमा क जमा रि जमा त जमा ई। दुख, द जमा उह जमा ख जमा अ। चाँद, च जमा आ जमा द जमा अ। हंस, ह जमा अन जमा स जमा अ। ट्रक, ट जमा र जमा अ जमा क जमा अ। वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद का मतलब है अलग करना, जैसे गरज, ग जमा अ जमा र जमा अ जमा ज जमा अ। भारत, भ जमा आ जमा र जमा अ जमा त जमा अ। मंदिर, म जमा अन जमा द जमा ई जमा र जमा अ। गर्व, ग जमा अ जमा र जमा व जमा अ। भारतीय, भ जमा आ जमा र जमा अ जमा त जमा ई जमा य जमा अ। बुरा, ब जमा उ जमा र जमा आ। कपूत, क जमा अ जमा प जमा उ जमा त जमा अ। मेला, म जमा ए जमा ल जमा आ। सोना, स जमा ओ जमा न जमा आ। सौरभ, स जमा औ जमा र जमा अ जमा भ जमा अ। प्रकृति, प जमा र जमा अ जमा क जमा रि जमा त जमा ई। अब आपने जाना भाषा की छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और खंड ना हो सके वर्ण कहलाती है। किसी भी भाषा की मूल ध्वनियों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। जिन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु बिना किसी रुकावट के मुख से निकलती है, उसे स्वर कहते हैं।
जिन वर्णों का उच्चारण करते समय हमारी श्वास वायु मुख के किसी भाग से टकराकर और रुकावट कर बाहर आती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में 11 स्वर और 33 व्यंजन होते हैं। स्वर रहित व्यंजनों के मेल को संयुक्ताक्षर कहते हैं। जब एक ही व्यंजन का दो बार साथ साथ प्रयोग होता है, पहली बार बिना स्वर के, तो उसे द्वित्विक व्यंजन कहते हैं, जैसे रस्सा, कच्चा, पक्का आदि। आओ अभ्यास करें। नीचे दिए गए शब्दों का वर्ण विच्छेद करिए। सही स्थान पर अनुस्वार या अनुनासिक लगाइए। सही मात्रा लगाकर सार्थक शब्द बनाइए। सही विकल्प पर सही लगाइए। वर्णों को जोड़कर शब्द बनाइए। विसर्ग, अनुस्वार तथा अनुनासिक युक्त पांच पांच शब्द लिखिए।